बुलेटिन की और सबसे पहले बात करेंगे मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार के एक बड़े फैसले की। सरकार ने आज एक बड़ा फैसला लिया है। कोरोना से लड़ाई लड़ने में सरकार को मैन पावर की जरूरत है और ऐसे में सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। कोरोना में कर्मचारियों की कमी दूर करने के लिए अब सेवानिवृत्त कर्मचारियों को संविदा नियुक्ति देगी सरकार। 31 मार्च 2000 तक सेवानिवृत्त हुए तमाम कर्मचारी अधिकारी 31 जुलाई 2021 तक संविदा नियुक्ति पर रहेंगे। अनेक तरह से सरकार ने उनसे काम लेने का, मैनपावर को बढ़ाने का और कोरोना से जंग लड़ने के लिए सरकार ने एक नया फैसला लिया है। 3 और 4 वर्ग के कर्मचारी की नियुक्ति कलेक्टर एसपी कर सकेंगे। अधिकारियों की संविदा नियुक्ति कमिश्नर करेंगे। सार्वजनिक उपक्रम और निकाय में भी संविदा नियुक्तियां हो सकेंगी। इस खबर पर ज्यादा बातचीत और जानकारी के लिए हम रुख करेंगे। हमारे साथ news head Sharad Dwivedi ji phone line पर जुड़ गए। शरद जी, मैं समझता हूं मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार का एक बेहतर मैनेजमेंट ही है कि 31 मार्च को रिटायर हो चुके अधिकारी कर्मचारी अगर कुछ वक्त और काम कर लेंगे तो जाहिर है खुशी खुशी काम करेंगे और मैनपावर की कमी जो जूझ रही है सरकार, मैनपावर की कमी भी दूर हो जाएगी। कैसे देखते हैं आप?
देखिए, इसके दोनों पहलू हैं। एक जो जिस पहलू का आप जिक्र कर रहे हैं और दूसरा पहलू ये भी है कि सरकार इस समय कोई कोताही नहीं बरतना चाहती है और वो बिल्कुल नहीं चाहती है कि स्टाफ की कमी से कोविड इमरजेंसी का ये जो दौर हम देख रहे हैं, इस कोविड आपातकाल के समय स्टाफ की कमी से, सरकारी कर्मचारियों की, मुलाजिमों की कमी से जो राहत और बचाव के काम चल रहे हैं कोविड से, वो कहीं ना कहीं प्रभावित ना हो। तो इसीलिए ये निर्णय लिया गया है। और तृतीय और चतुर्थ श्रेणी जो कर्मचारी हैं सरकारी विभागों के भी और निगम मंडलों के भी, और जो PSU हैं, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम हैं उनके भी, और जो होम डिपार्टमेंट के अंतर्गत पुलिस कर्मचारी आते हैं उनमें भी तृतीय और चतुर्थ श्रेणी के जो पुलिस कर्मचारी हैं उनको भी पुलिस अधीक्षक की अनुशंसा पर रेंज के पुलिस उप महानिरीक्षक की ओर से ऐसी संविदा नियुक्ति दी जा सकती है। क्योंकि देखिए, इस समय जो फ्रंटलाइन वर्कर्स की तरह काम कर रहे हैं उसमें पुलिस कर्मियों की संख्या सबसे अधिक है और यही वजह है कि कोविड के इस दूसरी लहर में सबसे ज्यादा जो है वो आगे खड़े नजर आ रहे हैं हमें पुलिस के कर्मचारी। तो ये एक अच्छा फैसला है और 31 मार्च तक या उसके बाद जो सेवानिवृत्त होने वाले कर्मचारी हैं उनके सामने ये प्रस्ताव रहेगा, वो उसको स्वीकार करते हैं और जो संबंधित विभागाध्यक्ष रहते हैं वही इसमें निर्णय लेंगे। जो भी उनके जिलों के प्रमुख विभागाध्यक्ष हैं उनकी अनुशंसा पर इन तृतीय और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों को नियुक्तियां संविदा दी जा सकेंगी जुलाई तक।
चलिए, एक बेहतर फैसला सरकार ने लिया है कोरोना से जंग लड़ने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद शरद जी बातचीत के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए।
इधर भोपाल से ही खबर, जहां किसानों के हित में शिवराज सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि कोरोना कर्फ्यू के दौरान भी उपार्जन कार्य जारी रहेगा, किसान परेशान ना हो। किसानों के हित में यह फैसला सरकार ने लिया है। किसानों से समर्थन मूल्य पर उपार्जन कार्य चालू रहेगा, किसान घबराए नहीं और डरे नहीं, सरकार किसानों के साथ है। CM shivraj singh ने किसानों से साथ में अपील भी की है कि नंबर आने पर ही उपार्जन केंद्र पहुंचे किसान, जल्दबाजी में आप ना पहुंचे ताकि भीड़ एकत्रित ना हो, वहां किसी तरह के असमंजस की स्थिति ना हो। उपार्जन केंद्र पर कोरोना गाइडलाइंस का किसान पालन करे और किसानों को हर संभव मदद मुहैया कराई जाएगी, सरकार की तरफ से कृषि मंत्री कमल पटेल का यह कहना है। बता दें आपको, खाद, बीज और कृषि उपकरणों की दुकानें खोलने के आदेश दिए गए हैं। कोरोना कर्फ्यू के दौरान खेती के लिए दुकान खुले रखने का निर्णय सरकार ने लिया है ताकि किसान परेशान ना हो।